हालो फ्रेंड्स मैं तर्णू आज आपको बनाने दिखा रही हूं ब्रह्म सिली सेवई जो कि हमारे यह पर रक्षा बंदन पर बनती है दोस्तों और यह एक स्वीज दिश है जो कि बहुत ही डेस्टी होती है तो इसके लिए दोस्तों मुझे चाहिएगा मखाने बीगेवे ब तो यह आधर कप्चीन है और जोस्तों यह मेरा लगबग हाफ केजी दूद थोड़ा मैंने बॉल को नहीं छोड़ा है इसी में थोड़ा दूर मैं मिलांगी अब ही देखी फेंड्स कि इसको एक तेज बॉल आने के पाथ फ्रेंज मैं दी देरे अपने समान चल दालोगी इसमें केरे फ्रेंड्स मैं आपको बता दूं सह्तर थोड़ी जल्दी गल जाती है पड़े जो ब्रह्म से लिए अफ्रेंड्स ही एट तो टाइम लेती है फक्ने में तो इससे पहले मैं ब्रह्म सिले डाल दूगी फकी वह थोड़ा जल्दी पक जाए और दूर जैसे तक बूद के साथ सब्सक्राइब तक बूद के साथ सब्सक्राइब कि आप चाहें तो बदाम भी डाल सकते हैं हलके हम लोग इसे चलाएंगे कि देखिए इसमें बॉइल आगे है इस बूदम उपर आने को और एक दम जैसे उपर आएगा फ्रेंस तो सबसे पहले जाले हैं जितनी भी ब्रम्चली आए वह डालोंगी विद्टी भी दिकालके और ब्रम्चली में पर्टि ब्रम्चली में चूर बना लेंगी ऐसे हाँ से ताथी थोड़ा छोटी हो जाए और अच्छी लगी पर इस खाने में आपको यह दिखिए इतनी हैं पर जबबी ब्रम्चली और मखाने इतने यहां पर पक रहे हैं इसलिए मैंने पहला आपको यह डाल दिया था कि इसको टाइम ज्यादा लगता है तो यह पकेंगे आराम से इतने हम बागी चीज़ें इसमें डालेंगे और इसी बीच में दोस्तों हमारा जो बदाम है वह स्वरी हमारे जो में खाने हैं यह भी पक जाएंगे अब इसी बीच फ्रेंस इसको चूड़ा कर लेंगे इसी से हमारे या पर फ्रेंस पूजा होती है रक्षमान वाले दिन उसके बाद राखी बांदी जाती है इस चीनी भी फ्रेंस में डाल दूंगी क्योंकि चीनी से क्या है न तो ठीक हो जाएगा ज्यादा थीक नहीं होगा एक्दम से इस अपके आने साथ साथ अवारे जवे पकते रहेंगे और जैसे जवे पक रहे हैं आप देख सकते हैं बॉइल लगातार उसके अंदर आ रहा है और बबल्स भी आ रहे हैं यह दिखिए अब क्या है न आपने जि क्या होता है कि यह बहुत हार्ड होते हैं तो भीगने के पाथ सॉफ्ट हो जाते हैं और खाने में भी अच्छे लगते हैं यह फ्रेंस किश्मिश है जो मैं ढाल रही हूं इसमें कोई भी फैट ड्राय फूट आप डाल सकते हैं जो आपको उच्छा लगे मैं फिलाल यह चा अगर हम इसे पहले डालते हैं तो जो हम जवे ना जो ब्राम से लिए वो पकते नहीं तो इसलिए अब हम इसमें शेवे डालेंगे एंड में बिल्कुल और इसे डालने के बाद इसे चलाएंगे फ्रेंस और कुछ और बाखे चीजा आपके बस बचे हों वह सब आपिस में बनाएंगे तो अलग होता है क्या होता है सेवा ही जो होती है वह बहुत जल्दी दूट को पीकर इविदम से थीक हो जाती है और लेकिन अगर जवे डालेंगे इसनों तुबहरी करके ज़वे से थोड़ा हाफ अमूंट ले ले जवे थोड़े ज्यादा ले ले आप तो यह ब बनती है अगर आप अलग से जबी बना कि करए है अलग अगर आप अलग से शीक्किलां जर्शा होता है तो इतना मज़ा नहीं आता है तो दूध से होग सप्षाद कर देना घृटी तकि जायेगे दिरे दूद इसमें आप देखे तो भू़ा और नहीं विदो तो यह ब्रंचिली सेवई तयार है रक्षबंदन और आप इसे कब भी बना सकते हैं पेपी इसे खाता है और भी बनाईए और इसे खाईए यह बहुत ही अमेजिंग डिश है स्वीडिश है यह देखे फैंस मैं अभी आपको इसारी दिखाऊंगी फिर से यह देखे बन चुकी है लोग इसको ठीक भी कर सकते हैं वकर ठीक खाना चाहते हैं तो बट मेरे हिसाब से तो यह ऐसे ही ठीक है इतना ही होना चाहिए इसको वरना फिर ज्यादा थिक भी नहीं ख सकते हैं अब इसमेर में थोड़ा सा टालोगी अपने ड्राइफ रूट्स कि रिखिए तो फ्रेंस यह मेरी ब्रंसले सेवई तैयार है यह आप इसे बनाएंगी और यह खाने में बहुत स्वाद होती है मीठा कम ज्यादा अपने साफ से रख सकते हैं तो आप इसे बनाईए खाई है और मेरे साफ शेयर कीचिए और यह बहुत हैल्दी रेस्पी है फॉर यह बेबी थैंक यूओ